Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू दम की रेसिपी। तो अभी सर्दियों के दिनों में नए आलू आने लगे हैं, तो नए आलू में छोटे छोटे साइज के आलू भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं। तो चलिए इसी आलू से हम आलू दम बनाते हैं। तो चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इस सब्जी को बनाने से पहले हम सबसे पहले मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए मैंने यहाँ पे एक जार लिया है, उसमें मैंने यहाँ पे डाला है दो प्याज। तो प्याज को मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के डाल दिया है। बारह पंद्रह मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियां डाल दी है और चार बड़े टमाटर को मैंने यहाँ पे रफली काट के डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। हरा धनिया डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। फिर यहाँ पे हम डालेंगे एक इंची अदरक का टुकड़ा। अब चलिए इसे हम बहुत ही चिकना पीस के तैयार कर लेते हैं। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने मसाला तैयार कर लिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसे बहुत ही बारीक पीस के तैयार किया है। तो चलिए फिर यहाँ पे हमारा सब्जी का मसाला तो रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे हमने हाफ के जी के करीबन आलू को दो सीटी देकर उबाल लिया है। अगर हम इसे ज़्यादा सीटी लगाएंगे तो एकदम से ये गल जाएगी, क्योंकि ये छोटे साइज के आलू हैं। तो इसे आप एक से दो ही सीटी लगाइए और दो सीटी लगाने के बाद इसके छिलके इस तरीके से निकाल लेने हैं। दो सीटी लगाने के बाद इसके छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो चलिए इसी तरीके से हम सारे आलूओं के छिलके निकाल लेते हैं। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारे आलूओं के छिलके निकाल लिए हैं। अब चलते हैं गैस की ओर और इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल डाल के इसे गरम कर लिया है। तेल यहाँ पे हमारा काफी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब गर्मा गर्म तेल में हम सारे आलूओं को डालेंगे और इसे बस उलटते पुलटते हुए, चम्मच चलाते हुए इसे हमें गोल्डन फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं को डाल लिया है। एक मिनट के बाद इसमें हम चम्मच चला लेंगे। तो देखिए एक मिनट के बाद यहाँ पे हमने इसमें चम्मच चला लिया है। हर एक से डेढ़ मिनट में हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे और इसमें अच्छे से गोल्डन कलर आ जाने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे आलू को चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं आलू का कलर बहुत ही बढ़िया सा गोल्डन आ चुका है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो हमें क्या करना है, बस इसे हमें कढ़ाई से बाहर निकाल लेना है। तो देखिए इस तरीके से छन्नी वाले चम्मच की हेल्प से हमें इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेना है ताकि आलू में बिल्कुल भी ऑयल ना रहे, सारा ऑयल हमारा कढ़ाई में चला जाए।
तो चलिए यहाँ पे हमने सारे आलूओं को एक प्लेट में निकाल के रख लिया है। इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और इसी कढ़ाई में, इसी तेल में हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गर्मा गर्म तेल में हमने दो तेज पत्ता डाला है, आधा चम्मच हमने यहाँ पे जीरा डाला है। जीरा थोड़ी सी तड़क जाए, उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे हींग। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हींग डाल दिया है। अब हींग डालने के बाद यहाँ पे हमने जो मसाला पीस के तैयार किया था ना, वो सारे मसाले यहाँ पे हम डाल देंगे। अब यहाँ पे हम गैस का फ्लेम एकदम सिम पे करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम सूखे मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैं यहाँ पे डालूँगी मिर्च का पाउडर, फिर मैं यहाँ पे डालूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर। तो चलिए यहाँ पे हमने सारे मसाले तो डाल दिए हैं। अब सारे मसालों को हम चम्मच चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने चम्मच चला दिया है। अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएँगे। जब तक हमारे मसाले पक रहे हैं तब तक हम चलते हैं अपने आलू को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो आलू फ्राई किए थे ना, वो आलू काफी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, आलूओं को छेद करना है। तो छेद करने के लिए यहाँ पे हमने लिया है फोक, और फोक की हेल्प से इस तरीके से हमें आलूओं में छेद करना है। इससे क्या होगा, जब हम आलूओं को ग्रेवी में डालेंगे ना, तो ये ग्रेवी को एब्जॉर्ब करेगी और आलू का टेस्ट बढ़ जाएगा। तो बस इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से इसे छेद कर लेना है। तो चलिए इसी तरीके से हम सारे आलूओं में छेद कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं में अच्छे से छेद कर लिया है, है ना, देख सकते हैं। तो चलते हैं अब गैस की ओर और मसाले को चेक कर लेते हैं। तो 10 मिनट के बाद यहाँ पे हमारा जो मसाला है ना, काफी अच्छे से पक चुका है। इसने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है, मतलब आप समझ सकते हैं कि हमारा मसाला काफी अच्छे से पक चुका है। अब हमें क्या करना है, चम्मच चलाना है और इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। फिर यहाँ पे हम डालेंगे कसूरी मेथी। तो मैंने यहाँ पे दो छोटे चम्मच के करीबन कसूरी मेथी को क्रश करते हुए डाल दिया है। उसके बाद सब्जी में बढ़िया सा कलर लाने के लिए मैं यहाँ पे डालूँगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। उसके बाद हमें फिर से क्या करना है, चम्मच चलाना है और हमें चम्मच कम से कम आधे से एक मिनट के लिए लगातार चलाना है, जिससे थोड़ा सा कसूरी मेथी पक जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें चम्मच चलाते हुए एक मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे अब हम डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास के करीबन पानी डाला है। आप पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जितना ग्रेवी पसंद है उसके हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद चम्मच चलाना है और मसाले के साथ पानी को पहले मिक्स कर लेना है।
तो चलिए यहाँ पे हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम सारे फ्राई किए हुए आलू को यहाँ पे धीरे से डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने सारे आलूओं को डाल दिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला। आप यहाँ पे चिकन मसाला भी डाल सकते हैं, दोनों में बढ़िया सा टेस्ट आता है। तो देखिए मसाला डालने के बाद हमने यहाँ पे चम्मच चला दिया है। अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएँगे। तो चलिए इसे हम ढक देते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स 10 मिनट हो चुके हैं हमारी सब्जी को पकते हुए और यहाँ पे जो हमारे आलू दम की सब्जी है ना, पूरी तरह से बन के तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। एकदम ये अंडे की तरह लगता है। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इसे इसी तरीके से बना के खाइए, ये बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। अब सबसे लास्ट में हम डालेंगे यहाँ पे खूब सारा हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारी सब्जी कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही लाजवाब लग रही है। यहाँ पे हम करेंगे गैस का फ्लेम बंद और बस इसे हम सर्व कर लेंगे। तो मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगी फ्रेंड्स, अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इस तरीके से छोटे आलूओं का आलू दम बना के ज़रूर से खाइएगा, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अंडे भी इसके सामने फीके लगने लग जाते हैं। तो मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.